हेलो दोस्तों, आज हम सीखेंगे कि Seven segment की जो इंटरफेसिंग है वो हम कैसे करते हैं अपने Micro controller के साथ। तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि हमारी Seven segment किस किस टाइप की होती है और वो कैसे जो है वो वर्क करती है। तो आइए जानते हैं। तो सबसे पहले हमारी जो Seven segment होती है वो कुछ इस टाइप की हमें दिखाई देती है, जो आपको राइट साइड पे में ही दे दिख रही है, that is हमारी रियल जो हमारी Seven segment हमें मार्केट से अवेलेबल होती है। और लेफ़्ट हैंड साइड पे हम जो देख रहे हैं इसकी जो है वो पिन डिस्क्रिप्शन होती है, A B C D E F G common dot, तो इस अकॉर्डिंगली, राइट। उसके बाद आ जाते हैं हम इसकी टाइप्स के ऊपर। Seven segment बेसिकली दो टाइप्स की हमारे पास अवेलेबल होती है, एक होती है कॉमन कैथोड और एक होती है कॉमन एनोड। बेसिकली होता क्या है कि जो Seven segment होती है इसमें हमारी एट एल ई डीज़ ही लगी होती हैं। तो कॉमन एंड कैथोड में हमने सभी एल ई डीज़ के जो नेगेटिव है उसको कॉमन किया होता है और कॉमन एनोड में हमने सभी एल ई डीज़ के जो पॉजिटिव्स होते हैं उनको कॉमन किया होता है। अब इनमें डिफरेंस क्या है बेसिकली, तो डिफरेंस ये है कि वही चीज़ जो हमने पहले बताई आपको, कॉमन कैथोड में सारी नेगेटिव्स कॉमन होती है और कॉमन एनोड में सारी पॉजिटिव कॉमन होती हैं। अब देखो अगर नेगेटिव कॉमन है तो ऑब्वियसली बात है हमें नेगेटिव को क्या करना पड़ेगा, ग्राउंड करना पड़ेगा। और दूसरे केस में अगर पॉजिटिव कॉमन है तो कॉमन को हमें क्या देनी पड़ेगी, वीसीसी मीन पावर। तो इस केस में एक चीज़ आपको अपने माइंड में रखनी है कि अगर हम कॉमन कैथोड की बात कर रहे हैं तो हमें वहाँ पर अगर किसी एलईडी को ऑन करना है तो वहाँ पे हमें वन देना होगा और ऑफ़ के लिए ज़ीरो। अगर हम मैं कॉमन एनोड की बात कर रहा हूँ तो वहाँ पे हमें ऑन के लिए ज़ीरो और ऑफ़ के लिए वन देना होगा। तो अब जो हमने कोड जनरेट करने हैं वो कोड हम कैसे बनाएंगे ज़ीरो से लेकर नाइन तक जो हमने Seven segment के ऊपर डिस्प्ले करवाने हैं, आइए देखते हैं। कॉमन कैथोड के केस में क्या होगा, जैसे हमने डिस्कस किया था कि ऑन के लिए हमें वन देना पड़ेगा, ऑफ के लिए हमें ज़ीरो देनी पड़ेगी। तो मैंने एक केस लिया हुआ है जिसमें हमने लिख ज़ीरो जो है वो डिस्प्ले करवाना है इस Seven segment के ऊपर। तो मैंने इसको प्रॉपरली अरेंजमेंट लिख लिया A B C D E F G H। H जो होता है वो हमारा होता है D P means dot point. ये आप पे डिपेंड है कि आपने इसको ऑन करना है या ऑफ़ करना है। मैंने इसको ऑन किया हुआ है। तो अगर हमने ज़ीरो डिस्प्ले करवानी है तो आप देख सकते हो ज़ीरो के केस में हमें जो जी है अकेला उसे ही ऑफ़ करना पड़ेगा, बाकी सभी को ऑन। तो मैंने बाकी सभी को वन दे दिया और जी को दे दिया मैंने ज़ीरो। अब इसको हमने पढ़ना कैसे, इसको हमने ए से एच तक नहीं पढ़ना, एच टू ए पढ़ना है। मीन्स इसको हम पीछे से पढ़ेंगे, that is one zero one one.
तो इन एट्स को हमने फोर फोर पार्ट्स में डिवाइड कर लिया ताकि हेक्सा में जो है वो कन्वर्ट कर सकें। तो अभी वन ज़ीरो वन वन का जो हेक्सा कोड बनता है वो बनता है हमारे पास बी और वन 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 का बनता है हमारे पास एफ़। तो इसको हम अगर लिखेंगे भी तो भी रिवर्स लिखेंगे, मीन्स बी एफ़। तो अगर हमने कॉमन कैथोड के ऊपर ज़ीरो जो है वो डिस्प्ले करवाना है तो हमें क्या कोड देना पड़ेगा, बी एफ़। इसी अकॉर्डिंगली अगर मैं बात करूँ कॉमन एनोड के केस की तो वहाँ पे रिवर्स हो जाएगा, मीन्स ऑन के लिए हमें ज़ीरो देना पड़ेगा और ऑफ़ के लिए हमें वन देना पड़ेगा। तो ज़ीरो प्रिंट करवाने के लिए मैंने जी को जो है वो फिर उसी अकॉर्डिंगली वन देकर ऑफ़ कर दिया, बाकी सभी को ऑन कर दिया। कोड फिर से मैं पीछे से ही पढ़ूँगा, that is zero one zero zero, उसका कोड बनता है फोर और ज़ीरो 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 का बनता है हमारे पास ज़ीरो। तो ये एग्जैक्ट कोड बन गया हमारे पास फोर ज़ीरो। तो इस अकॉर्डिंगली आप ज़ीरो से लेकर नाइन तक कॉमन एनोड या कैथोड के लिए सभी के लिए आप जो है वो कोड्स जनरेट कर सकते हो वन बाय वन, और फिर हम इन सभी कोड्स को जो प्रोग्रामिंग में वो डिफाइन करेंगे।
तो दोस्तों हमारा जो कील है वो ओपन हो चुका है। कील हमारे पास वो सॉफ्टवेयर है जिसमें हम प्रोग्रामिंग करेंगे। अभी इसका Source कोड जो है वो जनरेट करेंगे। तो Source कोड जनरेट करने के लिए स्टेप्स जो हैं हम पहले वो करेंगे। हमें एक प्रोजेक्ट जो है न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करना पड़ेगा। प्रोजेक्ट का जो नेम है वो मैं सेवन रख देता हूँ यहाँ पर। प्रोजेक्ट का नेम देने के बाद हमें अपना कंट्रोलर जो है वो सिलेक्ट करना पड़ेगा। कंट्रोलर का हमारे नाम है AT89C51। यहाँ पे स्टैंडर्ड फाइल्स पूछ रहा है, उसको मैं येस करूँगा। तो देन आफ्टर दैट हमें जो है वो एक न्यू फाइल क्रिएट करनी पड़ेगी। फाइल क्रिएट करने के बाद मैं इस फाइल को जो है वो सेव करूँगा। जो मैंने प्रोजेक्ट का नेम रखा था वही मैं यहाँ पे फाइल का नेम रखूँगा, लेकिन उसके पीछे एक्सटेंशन डालूँगा डॉट सी। तो सिंपली आप उसको सेव कीजिए। नेक्स्ट हम टारगेट्स में जाएंगे। टारगेट वन पे ऑप्शंस में जाके वहाँ पे हमने जो क्रिस्टल ऑसिलेटर की फ्रीक्वेंसी है वो देनी है, that is eleven point zero five nine two. Use on chip ROM को सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद हम आउटपुट के ऊपर चले जाएंगे। आउटपुट में जाके आपने क्रिएट हेक्स फाइल की जो ऑप्शन है उसको सिलेक्ट कर लेना है और इसको ओके करेंगे। नेक्स्ट टारगेट वन के आगे प्लस के साइन के ऊपर क्लिक कीजिए। सोर्स ग्रुप वन में हम ऐड फाइल करेंगे। जो फाइल हमने क्रिएट की थी उसको ऐड करके सिंपली क्लोज़ करेंगे। तो स्टेप्स हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम जो है यहाँ पे Source कोड लिखना स्टार्ट करेंगे।
Source code मेरे पास ऑलरेडी लिखा हुआ है, तो इसलिए मैं सिंपली इसको जो है वो कॉपी कर लूँगा यहाँ पे। Source code कॉपी करने के बाद अब हम इसको समझते हैं कि ये Source कोड है क्या बेसिकली। तो सबसे पहले जो हमें दिखाई दे रही है that is a header file जो हमारे Micro controller की होती है। हेडर फाइल के बाद मैंने एक डिले नाम का फंक्शन बनाया ताकि जब मैं ज़ीरो से नाइन इसको प्रिंट करूँगा तो ज़ीरो के बाद जैसे वन डिस्प्ले हो तो उसके बीच में थोड़ा सा टाइम गैप जो है वो हम प्रोड्यूस कर सकें। उसके बाद आपका वॉइड मेन आ गया। तो वॉइड मेन के बाद दोस्तों जो हमारी मेन चीज़ है वो है हमारे कोड्स, जो नम नाम के वेरिएबल में मैंने डिफ़ाइन किए हैं ज़ीरो से लेकर नाइन तक सारे कोड। ये जो जितने भी कोड्स हैं ये सारे के सारे कॉमन एनोड के लिए बने हैं। ज़ीरो का कोड मैंने आपको बता दिया था कि ज़ीरो का कोड जो हमारा होता है कॉमन एनोड के लिए वो बनता है फोर ज़ीरो। तो उसी अकॉर्डिंगली मैं फिर वन से लेकर नाइन तक बाकी भी कोड जो है वो जनरेट कर लूँगा पहले। दोस्तों हो सकता है आपके कोड्स थोड़े से डिफरेंट हो, क्योंकि मैंने कुछ कोड्स में जो है वो जो डॉट पॉइंट था हमारा एच उसको ऑन किया है और किसी में ऑफ किया है, तो वो आप घबराइएगा मत। Source कोड लिखने के बाद मैंने दोस्तों एक वेरिएबल ले लिया है सी नाम का, क्योंकि मैंने ज़ीरो से लेकर जो नाइन तक कोड्स डिस्प्ले करवाने हैं तो वो मैं फॉर लूप के थ्रू करवाऊँगा यहाँ पर, ताकि वन बाय वन मुझे सारे कोड्स जो हैं वो डिस्प्ले होते रहें step by step. Then after that हमने एक वाइल जो है वो लगा दी है लूप, ताकि यह कंटिन्यूसली चलता रहे। उसके बाद दोस्तों देखो हमने फॉर लूप चलाई है जो सी ज़ीरो से लेकर लेस देन कहाँ तक चल रही है, टेन तक। मीन्स हमारे जितने भी कोड्स थे वो वन बाय वन जो है वो डिस्प्ले करता रहे। तो उसके लिए हमें एक लूप लगानी थी, तो उसके लिए मैंने जो सी वेरिएबल था वो डिफाइन किया था पहले। नेक्स्ट उसके बाद जो पी टू है, पी टू हमारी वो पोर्ट है जिसके थ्रू हमने जो डाटा है वो बाहर निकालना है और Seven segment को देना है। तो डाटा देने के बाद दोस्तों यहाँ पे हम जो डिले दे देंगे ताकि एक कोड जाए, उसके बाद थोड़ी डिले आ जाए। डिले आप लोग अपनी मर्ज़ी से जितनी मर्ज़ी वैल्यू लिख सकते हो, कम कर सकते हो, बढ़ा सकते हो, वो आप पे डिपेंड है।
तो ये हमारा कंप्लीट Source कोड जो है वो बन चुका है। ये कोड मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी एज इट इज़ पेस्ट कर दूंगा, आप वहाँ से भी देख सकते हो। उसके बाद मैं इसको अब ट्रांसलेट करूँगा, बिल्ड और रीबिल्ड। तो यहाँ पे दोस्तों एक एरर आ रहा है मेरे पास, डिले अंडरस्कोर एम एस, क्योंकि मैंने जो ऊपर फंक्शन बनाया था वो सिर्फ डिले नाम से बनाया था। तो यहाँ से जो अंडरस्कोर एम एस है मैं उसको काट देता हूँ। काटने के बाद फिर से इसको ट्रांसलेट करूँगा, बिल्ड और रीबिल्ड कर दूँगा। तो ये हमारा जो है हेक्स फाइल क्रिएट हो चुकी है। अब हम इसका जो है वो सर्किट डिज़ाइन करेंगे, प्लस इसको सिमुलेट करके देखेंगे कि ये कोड हमारा प्रॉपर चल भी रहा है या नहीं। तो उसके लिए हमें जो है Proteus Software हमारे पास इंस्टॉल होना चाहिए। तो मैं सिंपली प्रोटियस यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। इसमें हम अपनी पूरी डिज़ाइनिंग करेंगे और सिमुलेशन करेंगे। तो प्रोटियस में डिज़ाइनिंग करने के लिए पहले आपको जो है अपना Micro controller वो लेना पड़ेगा। तो मैं कंट्रोलर अपना सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद हमें Seven segment एक लेनी है, कॉमन एनोड। तो दोस्तों सेवन सेगमेंट्स हमारे पास बहुत टाइप्स की होती हैं यहाँ पे, तो आपने ध्यान रखना है कि आपने जो सिंपल Seven segment है वो लेनी है। उसके लिए हमारे पास होती है seven seg M P X one, जो आप देख सकते हो अपनी स्क्रीन्स के ऊपर। सी ए का मतलब है कॉमन एनोड और सी सी का मतलब है कॉमन कैथोड। तो हमने जो कोड्स बनाए थे वो बनाए थे कॉमन एनोड के लिए, तो इसीलिए मैं यहाँ पर क्या करूँगा, कॉमन एनोड जो है उसको सिलेक्ट कर लूँगा। तो अभी मैंने यहाँ पे जो Seven segment है वो प्लेस कर दी हुई है, प्लस इसके साथ मैं अपना कंट्रोलर जो है वो प्लेस कर दूँगा। अब मैंने पोर्ट टू जो डिफ़ाइन की थी प्रोग्रामिंग में, तो स्टेप बाय स्टेप मैं सभी पिन्स के कनेक्शन पोर्ट टू के साथ जो है वो कर दूंगा। जो आपकी दोस्तों लास्ट पिन है Seven segment की, जो स्पेस डाल के दी हुई है, उसको हम पावर देंगे, क्योंकि कॉमन एनोड के केस में जो कॉमन होता है उसको हम पावर देते हैं पॉजिटिव को। तो ये दोस्तों मैंने जो सारे के सारे थे वो कनेक्शंस कर दिए हुए हैं। अब मैं लास्ट पिन को यहाँ पे टर्मिनल में जाकर इसको पावर जो है वो दे दूँगा। पावर कनेक्ट करने के बाद हम अपने कंट्रोलर में वो हेक्स फाइल डालेंगे जो हमने क्रिएट की थी। तो उसके लिए कंट्रोलर के ऊपर डबल क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको प्रोग्राम फाइल की ऑप्शन मिल जाएगी। यहाँ पे हमने वो फाइल ब्राउज़ कर लेनी है जो हमने क्रिएट की थी।
तो यहाँ पे मैंने वो फाइल जो है वो देखिए आप ब्राउज़ करके यहाँ पे ओपन करके इसके अंदर डाल दी है कंट्रोलर के अंदर। अब मैं सिंपली इसको प्ले करके जो है इसकी सिमुलेशन करके देख लेता हूँ। तो ये हमारा जो Source कोड है वो एक्टिव हो चुका है और सिमुलेशन स्टार्ट हो चुकी है। मीन्स हमारा जो कोड था वो बिल्कुल एक्यूरेट था। तो दोस्तों जो डिले आ रही है इसको आप जैसे पहले भी बताया था 200 की जगह कोई भी वैल्यू लिख के आप कम भी कर सकते हो, ज़्यादा भी कर सकते हो, वो आप पे डिपेंड करता है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.